तो साथियों थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को आ रहा है डिफेंस सेक्टर का एक शानदार आईपीओ DCX system. और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यहाँ कितना ज़्यादा पुश है मेक इन इंडिया को लेकर के, ताकि हम डिफेंस सेक्टर में इंडिपेंडेंटली कार्य कर सकें, किसी भी दूसरी कंट्री पर डिपेंडेंट ना हो सकें। और यही रीज़न है कि चाहे आप बात कर लीजिए बीडीएल की, चाहे आप बात कर लीजिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की, मझगांव डॉक की बात कर लीजिए, कोचिन शिपयार्ड की बात कर लीजिए, ये सारे के सारे स्टॉक जो हैं इस समय पर रॉकेट बने हुए हैं। जहां निफ्टी नेगेटिव में या फ्लैट सा रिटर्न दिया है, पूरे साल में इन सारे स्टॉक्स ने लगभग 100-100 परसेंटेज के रिटर्न दे दिए हैं। और उसके पीछे की मेन कहानी है इन सभी स्टॉक्स की स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है कि जहां पे डिफेंस सेक्टर के मैक्सिमम जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो मेक इन इंडिया के तहत इंडिया में ही बनाए जाएं और एक्सपोर्ट को बढ़ावा दिया जाए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस कंपनी के बारे में, कैसे कंपनी के फंडामेंटल्स हैं, फाइनेंशियल्स कैसे हैं। ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो आ, कुछ दिन पहले इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम 80 के आसपास चल रहे थे, फिर वहां से घट के 73 हुए, फिर 70 भी हुए। अभी फिलहाल आज की डेट में मैं बताऊं तो मैंने रिसेंटली जो ग्रे मार्केट प्रीमियम देखे हैं वो इसके 93 चल रहे हैं। तो यानी कि लिस्टिंग के हिसाब से भी आप देख सकते हैं कि इसमें एक अच्छी डिमांड बनी हुई है। कंपनी के बारे में डिटेल में बात करने से पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे इस कंपनी का जो कंपैरिजन है वो इसके पीयर्स के भी साथ हम करेंगे वीडियो के अंत में, और वहां पे ये भी हम देखेंगे कि लॉन्ग टर्म के लिए क्या इस आईपीओ के साथ बने रहना जरूरी है या इसके पीयर्स जो हैं इससे ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम कंपनी के बारे में बात करें तो ये कंपनी दिसंबर 16 2011 में इनकॉर्पोरेट होती है और इस कंपनी का जो मेजर काम है वो आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक सब सिस्टम की मैन्युफैक्चरिंग और केबल हार्नेस की मैन्युफैक्चरिंग में कंपनी कार्य करती है। लेकिन कंपनी का जो मेजर रेवेन्यू आता है वो सिस्टम इंटीग्रेशन से आता है। और अगर आप देखेंगे कि ये सिस्टम इंटीग्रेशन किस एरिया में होते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे radar system, sensors, electronic warfares, missiles. तो कुल मिलाकर के डिफेंस सेक्टर में कंपनी जो है सिस्टम इंटीग्रेशन का कार्य करती है। और इस सेक्टर से रिलेटेड एक अभी रिसेंट में आईपीओ आया हुआ था, नाम था उसका पारस डिफेंस, और देखा था आपने किस तरीके से इसके आईपीओ ने बाद में परफॉर्मेंस दिया था। सिस्टम इंटीग्रेशन क्या होता है, इसमें कई सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स होते हैं जिनका इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैकेनिकल जो है तो असेंबली किया जाता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, यहाँ पे असेंबली है based on the customers requirement. Customer की जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से यहाँ पे ये असेंबली का कार्य करते हैं। Other than that they also do in house testing. इसके अलावा अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो इनके पास कैपेबिलिटी है high end high power microwave modules की मैन्युफैक्चरिंग की। अभी ये कैपेबिलिटी की बात हो रही है, यहाँ पे एज सच कंपनी के पास कोई बहुत बड़ा इस सेगमेंट से ऑर्डर नहीं है।
इसके अलावा बात करें तो कंपनी कनेक्टर्स वगैरह और केबल हार्नेस वगैरह भी मैन्युफैक्चर करती है। कंपनी के पास अगर हम ऑर्डर बुक की बात करें तो अदर डिफेंस कंपनीज की ही तरह इसके पास स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक देखने को मिलती है। इनफैक्ट रेवेन्यू से कंपेयर करेंगे करंट रेवेन्यू वगैरह से तो वहां से टू टाइम्स यहाँ पे आपको ऑर्डर बुक देखने को मिलेगी। अगर डिटेल में हम ऑर्डर बुक की जाएं तो आप देख पाएंगे यहाँ पे कि 2020 में इनके पास लगभग 1800 करोड़ का ऑर्डर बुक था। उसके बाद 2021 में आप देखेंगे तो यहाँ पे इनके पास लगभग 2500 करोड़ का जो है तो ऑर्डर बुक देखने को मिलेगा सिस्टम इंटीग्रेशन से। और 2000 अगर 22 की बात करें तो सिस्टम इंटीग्रेशन से ही इनका जो है तो 2230 करोड़ रुपए का रेवेन्यू है। टोटल रेवेन्यू में देखेंगे तो ज्यादा फर्क नहीं है क्योंकि मेजर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन यहीं से होता है। आप देख सकते हैं 97 परसेंटेज, 89 परसेंटेज, 94 परसेंटेज, तो लगभग 1900 करोड़ से 2800 करोड़ और 2800 करोड़ से यहाँ पे 2300 करोड़ का इनके पास ऑर्डर बुक है। इस स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक के पीछे का जो मेन रीजन है आप देख सकते हैं डीआरडीओ ने यहाँ पे अनाउंस किया है कई सारे इंडिजीनियस डेवलपमेंट करेंगे सब सिस्टम्स के, और उसमें जो है तो लगभग 108 सब सिस्टम्स है जिनकी वजह से केबल एंड कनेक्टर्स की जो डिमांड है वो आपको बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। अदर देन दैट यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी कई सारे इंपोर्ट्स को बैन करता आ रहा है ताकि हम अपनी कंट्री में खुद ही मैन्युफैक्चरिंग करें, और उसकी वजह से इस कंपनी के जो है तो डिमांड बढ़ती जा रही है। न सिर्फ इस कंपनी की बल्कि जितने भी डिफेंस सेक्टर की कंपनीज हैं across all the defence sector, सभी कंपनीज के जो है तो ऑर्डर बुक आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के अगर हम रेवेन्यू ब्रेकअप की बात करें तो आप देख सकते हैं 75% यहाँ पे आता है रेवेन्यू सिस्टम इंटीग्रेशन से जो है तो केबल हार्नेस वगैरह से है। बाकी मेंटेनेंस ओवरहॉल से यहाँ पे आपको लगभग चार परसेंटेज के अक्रॉस आता हुआ देखने को मिलेगा। ठीक है, प्रोडक्ट सेल्स वगैरह की बात करें तो वहां पे जो है तो छह परसेंटेज है। इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सेगमेंट की बात करें तो बारह परसेंटेज का वहां से है, और अदर सर्विसेज की बात करें तो वहां से तीन परसेंटेज का है। यानी कंपनी का मेन जो काम है वो असेंबली और सिस्टम इंटीग्रेशन विद टेस्टिंग है। कंपनी के इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों में ही आपको कस्टमर्स देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं इजराइल एरोस्पेस हो गया, एस्ट्रा राफेल हो गया, एस्ट्रा माइक्रोवेव हो गया, बीएचईएल हो गए, एसएफओ टेक्नोलॉजीज हो गए। ऑल एंड ऑल यहाँ पे आप देख सकते हैं 26 कस्टमर्स जो हैं वो इजराइल, यूएस, कोरिया और इंडिया में आपको देखने को मिलते हैं। कुछ उनमें से फॉर्च्यून 500 की भी कंपनीज हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कंपनी के एक्सपोर्ट और डोमेस्टिक की सर बिजनेस के बारे में तो यहाँ पे आपको ऑल एंड ऑल बराबर से ही नंबर देखने को मिलेंगे। जितना कंपनी डोमेस्टिक में बिजनेस करती है उतना ही कंपनी यहाँ पे एक्सपोर्ट का भी बिजनेस करती है। कंपनी के रेवेन्यू ब्रेकअप की बात करें सिस्टम इंटीग्रेशन से आप देख सकते हैं 205 करोड़ रुपए यहाँ पे, हालांकि ये तीन मंथ का है, लेकिन पूरे फिस्कल ईयर की अगर हम बात करें तो तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए, 616 करोड़ रुपए 2021 में और नौ करोड़ रुपए 2022 में। अब आप बोलोगे यहाँ तो ऑर्डर बुक हमें लगभग 2300 करोड़ रुपए, यहाँ पे 2500 करोड़ रुपए, यहाँ 1900 करोड़ रुपए देखने को मिल रही थी। हालाँकि वो ऑर्डर बुक इनके पास जो है वो एफ वाई ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फाइव तक एग्जीक्यूट की जानी है, यानी कि आप मान के चल सकते हैं कि कंपनी के पास काम जो है वो इतने लंबे समय तक के लिए अवेलेबल है। और जैसे जैसे रिक्वायरमेंट होती जा रही है, टाइम की जो डेडलाइन है खत्म होती जा रही है, वैसे वैसे कंपनी जो है तो ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट करके उसको रेवेन्यू में कन्वर्ट कर रही है। अब एक बार हम कंपनी को उनके पीयर्स के साथ कंपेयर कर लेते हैं तो DCX system का जो कार्य है कुल मिला के अगर आपको समझ में आया होगा तो छोटे शब्दों में अगर मैं कहूं तो कुछ डिक्सन टेक्नोलॉजी जैसा कंपनी कार्य करती है असेंबली और सिस्टम इंटीग्रेशन का। लेकिन यहाँ पे अभी भी लिस्टेड स्पेस में कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो डिजाइनिंग और इंजीनियरिंग का भी काम करती हैं, जैसे कि पारस डिफेंस हो गया, सॉरी डाटा पैटर्न हो गया, पारस डिफेंस हो गया। और ये जो डिफरेंस है ये इनके मार्जिन में भी आपको देखने को मिलेगा। डाटा पैटर्न्स के आप एबिटा मार्जिन देखेंगे लगभग 45% के हैं। यहाँ पे अगर आप पारस डिफेंस का देखेंगे तो 28% का है। इन पीयर्स में इन दोनों कंपनीज का जो मार्जिन है वो काफी ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी जो है तो डिजाइनिंग और सॉल्यूशन प्रो-, प्रोवाइड करने के सेगमेंट पे कार्य करती है। इंजीनियरिंग में जो है तो कोर इंजीनियरिंग में यहाँ पे कंपनी जो है यहाँ पे कार्य करती हुई देखने को मिल रही है। DCX के मार्जिन ही बता रहे हैं यहाँ पे कंपनी के किस तरीके से यहाँ पे जो है तो असेंबली और सिस्टम इंटीग्रेशन में कंपनी कार्य करती है। यहाँ पे कंपनी के मार्जिन जो है आपको कम ही देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल डिक्सन की ही बात कर लें, वहां चार परसेंटेज के मार्जिन आपको देखने को मिलते हैं। ऑल्दो डिक्सन और ये जो है एकदम डिफरेंट स्पेस में कार्य करती है, ये डिफेंस सेक्टर में है, वो जो है तो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के सेगमेंट में कार्य करती हुई देखने को मिलती है। अदर देन दैट यहाँ पे अगर आप डाटा पैटर्न का रेवेन्यू देखेंगे 300 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू है। DCX का रेवेन्यू आप देखेंगे लगभग 1000 करोड़ का रेवेन्यू है, लेकिन इसके बावजूद डाटा पैटर्न के एबिटा आप देखेंगे 141 करोड़ के हैं और यहाँ पे एबिटा 83 करोड़ रुपए के हैं, क्योंकि यहाँ पे मार्जिन काफी कम है और यहाँ पे मार्जिन काफी ज्यादा है। Other than that Paras defence की बात करें एक सौ बयासी करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू है, ये फिस्कल ईयर 2022 की बात हो रही है। और यहाँ पे अगर आप एबिटा देखेंगे 51 करोड़ रुपए के एबिटा आपको पारस डिफेंस में देखने को मिलते हैं। तो रेवेन्यू पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी काफी बड़ी है, लेकिन चूंकि मार्जिन वहां पे घट जा रहे हैं और उस वजह से company EBITDA point of view से देखेंगे तो उतनी बड़ी नहीं देखने को मिलती है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे वैल्यूएशन की। तो वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे ईपीएस यहाँ पे 9.19 का है और प्राइस को अगर हम ईपीएस से डिवाइड कर दें तो निकल के आता है पी रेशियो, और ये निकल के आएगा लगभग 22.5। तो यहाँ पे पीयर से अगर आप कंपेयर करेंगे तो वैल्यूएशन काफी अट्रैक्टिव हो जाते हैं। डाटा पैटर्न्स की बात करें 60 का यहाँ पे पी है, पारस डिफेंस ऑलमोस्ट 100 के पी पर ट्रेड कर रहा है। एस्ट्रा माइक्रोवेव की बात करें 78 का पी है। लेकिन अगर यहाँ पे आप टीटीएम की बात करें, अगर हम ईपीएस टीटीएम ले लें तो चूंकि फर्स्ट हाफ में कंपनी का रेवेन्यू काफी कम हुआ है अभी रिसेंटली, तो वहां से अगर पी कैलकुलेट किया जाए तो काफी हाई पी हो जाता है, लगभग 80 से 90 के आसपास में।
और चूँकि कंपनी सेकेंड हाफ में मेजर रेवेन्यू जनरेट करती है और इस वजह से अगर हम पूरे फिस्कल ईयर के हिसाब से देखें 22 तो वहाँ के हिसाब से वैल्यूएशन जो है काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी सस्ते हैं। ipo detail की बात करें तो 400 करोड़ का यहाँ पे फ्रेश इशू है और 100 करोड़ का यहाँ पे ओएफएस है, जो कि दो प्रमोटर हैं, वो प्रमोटर लगभग 50-50 करोड़ की यहाँ पे जो है तो अपनी होल्डिंग सेल करने वाले हैं। टोटल इशू साइज होने वाला है पच-, अ, माफ कीजिएगा 500 करोड़ रुपए का। और यहाँ पे जो प्राइस बैंड है 197 से 207 है और आपको 207 में ही अप्लाई करना होगा। ओवर सब्सक्राइब्ड होने के पूरे पूरे चांसेस हैं इस ipo में। ipo ओपन होने वाला है 31 अक्टूबर को, क्लोज होगा 2 नवंबर को। फाइनलाइजेशन जो है अलॉटमेंट का वो 7 नवंबर को हो जाएगा। रिफंड आपको 9 नवंबर तक क्रेडिट कर दिए जाएँगे। एक दो दिन का डिले हो जाता है तो उसमें पैनिक करने की जरूरत नहीं है। ट्रेडिंग जो है यहाँ पे 11 नवंबर से आपको स्टार्ट होती हुई देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे अगर हम बात कर लें कोटा की, तो चूंकि कंपनी प्रॉफिटेबल है लेकिन स्टिल यहाँ पे जो है तो रिटेल की जो कोटा दिया हुआ है वो सिर्फ 10% का दिया है। क्यूआईबी की बात करें 75% है, एनआईबी की बात करें 15% है और यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग की बात करें 98% है, लेकिन पोस्ट इशू यहाँ पे 73.58% का हो जाएगा। क्विकली एक बार अब हम कंपनी के फाइनेंशियल्स को देख लेते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम द ऑपरेशन यहाँ पे 2020, 2021 और 2022 है, तो आप देख सकते हैं चार सौ उनचास करोड़ रुपए से बढ़ करके 641 करोड़ रुपए होते हैं और फिर वहां से बढ़ करके 1102 करोड़ रुपए का revenue from the operation company का रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 9 करोड़ रुपए से बढ़ करके 29 करोड़ रुपए और 29 करोड़ से बढ़ करके 65 करोड़ रुपीस कंपनी के नेट प्रॉफिट हैं। हालांकि अभी अगर आप जून की बात करें तो जून में कंपनी को उतना बड़ा प्रॉफिट और उतने बड़े यहाँ पे रेवेन्यू नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि फर्स्ट हाफ में यूजली कंपनी का बिजनेस उतना स्ट्रांग नहीं रहता है। इसके अलावा अगर हम नेटवर्थ की बात करें तो आप देख सकते हैं नेटवर्थ काफ़ी स्ट्रांग है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ जो है 56 परसेंटेज, 63 परसेंटेज एंड 2022 के फिस्कल ईयर एंड होते होते तक 55 परसेंटेज रहे हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें 56 परसेंटेज और फिर 63 परसेंटेज और फिर 55 परसेंटेज, तो ये नंबर भी काफ़ी अच्छे हैं। आरओसी की बात करें, चूंकि कंपनी के पास डेट है तो ऐसे में आरओसी जो है तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर हो जाता है। 28 परसेंटेज से घट करके 66 परसेंटेज, माफ़ कीजिएगा 16 परसेंटेज और अभी फिलहाल 16 परसेंटेज के ही कंपनी के आरओसी चल रहे हैं। नो डाउट यहाँ पे कंपनी के पास डेट है, लेकिन डेट को काफ़ी ज़्यादा कम किया है, आप देख सकते हैं 7.8 परसेंटेज, फिर उसके बाद वहाँ से घट करके 2.91 और अभी फिलहाल थोड़ा सा और डेट बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी का मेन इस ipo का ऑब्जेक्टिव ही है यहाँ पे जो इनके पास डेट है उसको कम करना और वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट के लिए फंड को रेज करना। अदर देन दैट कुछ यहाँ पे जो है तो जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए पैसों को यूज किया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए करना क्या है, तो लिस्टिंग गेन के लिए डेफिनेटली इस ipo में अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का तो ये कहना है कि हमें ipo मिलता ही नहीं है तो हम ipo में अप्लाई क्यों करें। तो देखिए आपके पैसे जो है वो बैंक में ही पड़े हैं। आप आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो वो बैंक से डेबिट होता नहीं है। डेबिट तभी होता है जब आपको आईपीओ मिल जाता है। तो जब आपके पैसे बैंक में ही है, बैंक से आपको जो है तो तीन परसेंटेज या पाँच परसेंटेज का इंटरेस्ट मिल ही रहा है, तो एक बटन दबा देने में क्या चला जाता है आईपीओ का। तो ये कोई रीज़न नहीं होना चाहिए कि आईपीओ नहीं मिलता है इसलिए आईपीओ में अप्लाई नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको कंपनी नहीं पसंद है, कंपनी का बिजनेस नहीं पसंद है, तो डेफिनेटली आप आईपीओ में मत लगाइए पैसे। जो लोग लिस्टिंग गेन के हिसाब से लगाना चाहते हैं तो सेकेंड डे का सब्सक्रिप्शन फिगर देख लें एक बार, ग्रे मार्केट प्रीमियम देख लें और फिर उसके बाद वहां पे चाहे तो वो अप्लाई कर सकते हैं। शॉर्ट टू मीडियम टर्म मुझे लगता है आईपीओ ओके ओके है, लेकिन लॉन्ग टर्म की बात करें तो जहां पे डाटा पैटर्न खुद ही यहाँ पे डिजाइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग और कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में कार्य करता है, तो मुझे लगता है कि डाटा पैटर्न, एस्ट्रा माइक्रोवेव जैसी कंपनियां जो हैं, पारस डिफेंस जैसी कंपनियां जो है, तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए प्रेफर्ड चॉइस होनी चाहिए। ऑल दो यहाँ पे वैल्यूएशन कंफर्ट उतना ज़्यादा नहीं है पारस डिफेंस में। मेरा क्या डिसीजन है, मैं यहाँ पे डिसाइडेड हूँ कि अपने और अपने फैमिली मेम्बर के नाम से इस, इस आईपीओ में अप्लाई करूँगा। और लेकिन करने से पहले एक बार मैं सेकेंड डे का सब्सक्रिप्शन फिगर और ग्रे मार्केट प्रीमियम ज़रूर देखूंगा। अभी तक फिलहाल यहाँ पे लिस्टिंग गेन या फिर शॉर्ट टर्म के लिए ही मैं जाने के बारे में विचार कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म का इस आईपीओ में एज सच कोई मेरा प्लान नहीं है। साथियों, आज की वीडियो में बस इतना ही। कंटेंट अगर आपको यूजफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.